सम्राट Prithviraj चौहान, इनका नाम सुनते ही आपको जो है दो युद्धों की याद आती होगी, तराइन का प्रथम युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध। और जो कि हमें हमेशा से पढ़ाई गया है कि लोग इन्हें एक हारे हुए शासक अर्थात अंतिम Hindu सम्राट के रूप में इनको दिखाते हैं। इतिहासकार इनके बारे में लिखते हैं कि ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन के प्रथम युद्ध में जो है Muhammad Ghori को पराजित करते हैं और वहीं एक वर्ष पश्चात अर्थात ग्यारह सौ बयानवे में तराइन के द्वितीय युद्ध में ये सम्राट Prithviraj चौहान स्वयं ही Muhammad Ghori से पराजित हो जाते हैं। अर्थात आइए हम इनके इतिहास को गहराई से देखते हैं। लोग केवल इतना ही जानते हैं इनके बारे में, इतना ही हमें पढ़ाया जाता है, लेकिन सम्राट Prithviraj चौहान की अगर आप बात करेंगे तो इनका शासनकाल था ग्यारह सौ छियासठ से लेकर ग्यारह सौ बानवे तक। अर्थात ये ये जो है कम उम्र में ही शासक बन चुके थे। और अगर सम्राट Prithviraj चौहान की अगर आप राज्य विस्तार की बात करें तो सपाद लक्ष्य के पूरे स्वामी थे ये। इनकी साम्राज्य विधि की जो है समुद्रगुप्त से मिलती थी, अर्थात ये जो है साम्राज्य के विस्तार करने वाले राजा थे जिन्होंने कई सारे यज्ञ किए, कई सारे जो है बड़ी बड़ी युद्ध लड़े। और एक फैक्ट की अगर आप बात करें तो ग्यारह सौ बयानवे में जिसको हम पढ़ते हैं कि तराइन के द्वितीय युद्ध में Muhammad Ghori की सेना से ये हारते हैं, तो इससे अगर पहले अगर फैक्ट उठा के देखें तो सम्राट Prithviraj चौहान किसी भी युद्ध में वो पराजित नहीं हुए थे। अर्थात ग्यारह सौ बयानवे के तराइन के द्वितीय युद्ध में जब Muhammad Ghori के द्वारा तथाकथित यह कहा जाता है कि सम्राट Prithviraj चौहान की हार हुई थी, तो इसके पहले वो एक भी युद्ध में पराजित नहीं होते, जबकि उससे दस वर्ष पहले ही अर्थात ग्यारह सौ बयासी में जो तुमुल का युद्ध होता है, तुमुल का युद्ध जिसका तुमुल का अर्थ ही होता है विध्वंसक, भय, प्रचंड, घोर रण, अर्थात जहां Alha Udal की सेना जो कि परमादित्य चंदेल का नेतृत्व कर रहे थे महोबा की सेना का, और उनका युद्ध होता है सम्राट Prithviraj चौहान की सेना से। इस प्रकार से इतना प्रचंड युद्ध था जहां Alha Udal के पराक्रम को जो है आलखंड में जागनिक ने लिखा ही हुआ है, जहां यह कहा जाता है कि Alha Udal इतने भयानक खतरनाक योद्धा जिनके बारे में कहा जाता है कि बड़े लड़ैया महोबा वाले जिनकी मार सही न जाए, एक के मारे दुई मर जाए, तीसरो खौफ खाए मर जाए। मतलब इस प्रकार से जो कविताओं में वर्णन किया गया आलखंड में आल्हा और उदल के पराक्रम का। और उसी प्रकार सम्राट Prithviraj चौहान अगर उस युद्ध में विजयी होते हैं, अर्थात उसको कई सारे प्रसंगों में बताया गया है, लेकिन वहाँ पर भी सम्राट Prithviraj चौहान पराजित नहीं होते हैं इतने प्रचंड युद्ध में, तो क्या आपको लगता है कि वो ऐसे अयोग्य शासक रहे होंगे जिन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार किया? सम्राट Prithviraj चौहान के इतिहास के बारे में कई सारी भ्रांतियां फैलाई गई है कि उनका जयचंद से क्या संबंध था, वो संयोगिता का प्रसंग क्या था, लेकिन ये कहना बिल्कुल गलत होगा कि वो कोई अयोग्य या विलासी शासक थे। अर्थात सम्राट Prithviraj चौहान की अगर आप साम्राज्य विस्तारिता की बात करें तो ग्यारह सौ छियासठ से लेकर ग्यारह सौ बयानवे तक उन्होंने सपाद लक्ष्य पूरा अपना शासन स्थापित कर लिया था और उन्होंने जो है एक योग्य शासक के रूप में कार्य किया और भंडारकों का दमन किया और कई सारे नीति राज्य विस्तार किए। और जब बात आती ही है कि ग्यारह सौ बयानवे में जो है तराइन के द्वितीय युद्ध में सम्राट Prithviraj चौहान की सेनाओं का पराजय हो जाता है Muhammad Ghori के हाथों, तो आप ही सोचिए कि एक वर्ष पूर्व जिन्होंने जो है सम्राट Prithviraj चौहान जो युद्ध में गए भी नहीं थे, वो जो है कोई युद्ध में जाते ही नहीं थे, अर्थात उनकी आवश्यकता ही नहीं पड़ती, इतनी बड़ी उनकी जो है सेना थी, इतने बड़े उनके जो है मंत्री और सामंत होते थे कि सम्राट Prithviraj चौहान जो कि ग्यारह सौ बयानवे के युद्ध में मौजूद थे, वहीं पर जो उनकी पराजय होती है। अर्थात उनसे पहले वो जो है जब Muhammad Ghori के युद्ध की बात की जाती है तेईस बार, सोलह बार, पंद्रह बार, चलिए हम दो ही बार को लेते हैं कि तराइन के प्रथम वर्ष अर्थात ग्यारह सौ बयानवे में उससे पहले जो है ग्यारह सौ इक्यानवे में जब तराइन का प्रथम युद्ध होता है, वहाँ पर भी जो गोविंद राज तोमर जो है सम्राट Prithviraj चौहान की ओर से लड़ते हुए विजय को प्राप्त होते हैं। अर्थात सम्राट Prithviraj चौहान को नेतृत्व करने की भी आवश्यकता नहीं थी ग्यारह सौ इक्यानवे के तराइन के प्रथम युद्ध में, फिर भी वो विजयी होते हैं। लेकिन ऐसा क्या ही होता एक वर्ष में ही, क्या वो एक वर्ष में इतने भोगविलासी हो गए थे, क्या वो एक वर्ष में इतने अयोग्य हो गए थे कि ग्यारह सौ बयानवे में आते आते एक वर्ष के बाद ही वो Muhammad Ghori की सेना से पराजित हो जाते हैं। तो आप अपने आप में तर्क करने योग्य बात है कि सम्राट Prithviraj चौहान के इतिहास को किस प्रकार से पूछा गया है, उसको जो मिटाया गया है। अर्थात सम्राट Prithviraj चौहान की अगर आप जो है उपाधियों की ही बात करें, उनको जो है राय पिथौरा, दल पुंगल ऐसे बड़े बड़े उपाधि दी जाती है। सपाद लक्ष्य के शासक कहा जाता है उनको। और उनके जो वर्ष, उनके जो वंशज थे, उनके जो पूर्वज थे, जैसे कि बीसल जिनको जो है विग्रहराज चौहान फोर्थ कहा जाता है, उनको जो कहा जाता है कि वो जो है म्लेच्छों के क्षय दीक्षित, अर्थात जैसे कि छत्रपति शिवाजी महाराज का था, उसी प्रकार से वो जो म्लेच्छों को भूमि से समाप्त करने वाले, इस प्रकार से बड़े बड़े उपाधियाँ उन्होंने धारण की थी। और ऐसे महानतम चौहान वंश से आने वाले सम्राट Prithviraj चौहान कोई अयोग्य शासक कैसे हो सकते हैं? अगर आप सम्राट Prithviraj चौहान के इतिहास को अगर आप खंगालेंगे, आप जो है अच्छे से देखेंगे उनके कई परतों को, तो आप उनको अयोग्य शासक तो कहीं से भी नहीं पाएंगे, क्योंकि दस वर्ष के आयु में कम उम्र में उनकी जो है शासक उत्तराधिकारी घोषित होना और इस प्रकार से अपने साम्राज्य विस्तारिता को आगे बढ़ाना, इस प्रकार से वो सिद्ध करता है कि अयोग्य शासक तो कहीं से भी नहीं थे और वो दूरदर्शिता भी रखते थे। लेकिन सम्राट Prithviraj चौहान के तराइन के युद्ध में हार के पीछे का कारण वही है कि किस प्रकार से Muhammad Ghori ने छलपूर्वक संधि वार्ता करते हुए भी अचानक से जो सम्राट Prithviraj चौहान की जो है सेना पे आक्रमण किया था, जिस प्रकार से वो जो है एक भीड़ के रूप में ही जो है पराजय का उनको सामना करना पड़ा था। अर्थात सम्राट Prithviraj चौहान को जो है संधि वार्ता के समय ही लग रहा था कि संधि वार्ता हो रही है, लेकिन Muhammad Ghori अचानक से हमला करता है क्योंकि उसकी सेना तैयार थी। इस प्रकार से छलपूर्वक ही जो है तराइन के द्वितीय युद्ध में सम्राट Prithviraj चौहान की सेनाओं का पराजय हो जाता है और अन्यथा वो जो है उनको कोई उत्तराधिकार न मिलने के कारण, उन्हें कोई जो है मार्गदर्शन न मिलने के कारण जो है उनके जो साम्राज्य का जो है पतन हो जाता है। अन्यथा साम्राज्य जो इतना बड़ा जो साम्राज्य उन्होंने खड़ा किया था, उसको जो है अगर कोई उत्तराधिकारी मिल जाता तो कोई भी जो है वापस से जो है उस साम्राज्य को खड़ा कर सकता था। इस पहलू को अगर आप ध्यान से खंगाल के देखेंगे तो अपने आप ये पता लग जाएगा कि जिस प्रकार सम्राट Prithviraj चौहान को अयोग्य और विलासक शासक के रूप में दिखाने के जो प्रयत्न किया गया है वो उतना उचित नहीं ठहरता, क्योंकि सम्राट Prithviraj चौहान संपूर्ण शासक थे अपने आप में। लेकिन कुछ ऐतिहासिक और कुछ ऐसी परिस्थितियाँ वहाँ पर बनती है और ऐसे इतिहासकारों ने इसको तोड़ मरोड़ कर लिखा है कि हम अपने ही जो है सम्राट के विरुद्ध जो है घृणा करने लगते हैं और हमें लगता है कि ये Hindu अंतिम Hindu सम्राट था। जिस प्रकार हारने वाले शासक के रूप में सम्राट Prithviraj चौहान को ऐतिहासिक जो लेखक है, इतिहासकार जो है वो दर्शाते हैं। तो क्या आप किसके बारे में जानते हैं? क्या आपको लगता है कि सम्राट Prithviraj चौहान कितने योग्य या अयोग्य थे? कमेंट्स करके बताइएगा। Jai Shree Ram, हर हर महादेव।